आज आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि और मंगलवार का दिन है। षष्ठी तिथि आज पूरा दिन पार करके देर रात बारह बजकर तीन मिनट तक रहेगी। आज चंद्र षष्ठी व्रत है। साथ ही आज के दिन षष्ठी तिथि वालों का श्राद्ध किया जाएगा। आज शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक व्याघात योग रहेगा। साथ ही आज कृतिका नक्षत्र पूरा दिन पूरी रात पार करके कल दोपहर पहले ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। आज रात बारह बजकर तीन मिनट से कल दोपहर एक बजकर पाँच मिनट तक भद्रा रहेगी। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष के गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग तेरह सितंबर की सूर्योदय से दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। इसके साथ बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग नौ सितंबर की दोपहर पहले ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से अगली सुबह सूर्योदय तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के shubh muhurat यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सत्रह अक्टूबर की सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। आज नया Business शुरू करने के लिए कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त उन्नीस अक्टूबर की सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट से आठ बजकर उनतालीस मिनट तक और सुबह दस बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर दो बजकर आठ मिनट तक रहेगा। अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सत्रह अक्टूबर की सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक और दोपहर पहले ग्यारह बजकर पाँच मिनट से ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। अगर आपको जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अट्ठारह सितंबर की दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट से शाम चार बजकर छियालीस मिनट तक और शाम छः बजकर तेरह मिनट से रात ग्यारह बजकर नौ मिनट तक रहेगा। अगर आज कोई मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सोलह अक्टूबर की रात एक बजकर एक मिनट से एक बजकर पच्चीस मिनट तक और रात एक बजकर चौवन मिनट से अगली सुबह छः बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं है। अब यह अशुभ समय दस सितंबर की सुबह चार बजकर चौवन मिनट पर रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए।